अब वो लैल के छोटे फ्लैट के टीवी लॉन्च में बैठा था। उमर और हाले उनसे काफ़ी फासले पर थे। वो अब भी किसी बात पर झगड़ रहे थे, बल्कि झगड़ क्या रहे थे। हाले बोल रही थी और उमर सुन रहा था। तुम क्यों कर रहे हो ये सब? खुदगर्ज क्यों नहीं बन जाते? हारून के साथ ज़रा से फासले पर बैठी लैल उसकी नज़रों के इर्तिकाज़ में देखती बोली थी। तुम क्यों नहीं बनी खुदगर्ज? उसने लैल को नहीं देखा था। लैल ने कंधे उचकाए। कोई फ़ायदा नहीं था, या फिर यूँ कह लो कि मौका नहीं मिला। व्हाटएवर। उसने बेनियाजी से कहा। मैं सारी ज़िंदगी खुदगर्ज रहा हूँ, लेकिन मेरे हाथ कुछ भी नहीं आया। वो अब भी सामने देख रहा था। सारी ज़िंदगी ना इज्जत मिली ना मोहब्बत, बस जो मिला भीख की तरह मिला, और भीख ने कभी किसी का पेट नहीं भरा। अब कौन सा कुछ मिल गया? तकलीफ़ में तो अब भी हो। हारून ने इस बात में सर हिलाया। वाकई मिला तो अब भी कुछ नहीं, लेकिन मेरा दिल मुतमईन है। मैं जब शीशा देखता हूँ तो अपनी आंखों में देख सकता हूँ। अब किसी के आगे पीछे घूमने की या किसी की नाराज़गी के डर से नाप तोल कर बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती। मोहब्बत गले का फंदा बनती जा रही थी। सांस बंद होने लगा था। मैं खुदगर्ज नहीं बना, बावकार बन गया और मेरे दिल को सुकून और इज्जत नसीब हुई है। मुझे खुद से मोहब्बत नसीब हुई है। इससे ज़्यादा किसी को क्या चाहिए होगा? उसने लैल को मुस्कुरा कर देखा। तुम आसानी से हाले को अल्फ़ा के खिलाफ कर सकते थे, तुम्हें करना चाहिए था। इतनी कुर्बानियाँ देने की क्या ज़रूरत थी? अल्फ़ा के लगता क्या है तुम्हारा? तुम्हें लगता है मैंने ये सब उमर के लिए किया है? नहीं लैल, ये सब हाले के लिए है। उमर से बदगुमान होकर वो खुद भी खुश नहीं है। उसका दिल ज़ख्मी है। हाले को इतनी नेक नहीं रही कि सड़क पे पड़े हर आदमी की मदद करने लग जाए। ये मेराज अंकल कर सकते हैं, ये हसन कर सकता है, लेकिन हाले नहीं। उसे तकलीफ़ में देखकर हाले को भी तकलीफ़ हुई थी। मैं उसको जानता हूँ, बचपन से जानता हूँ। वो तकलीफ़ में है और जब तक मैं उसकी तकलीफ़ ख़त्म नहीं करता, मैं खुद भी तकलीफ़ में रहूँगा। मंज़र तब्दील हुआ। अब वो दोनों रात के इस पहर शाहताज के घर के बाहर खड़े थे। अंदर बर्बादी का मातम था, बाहर हर तरफ सुकूत फैला था। आओ तुम्हें घर छोड़ाऊँ। हारून ने उन दोनों की तरफ से रुख फेर लिया। बावकार होने से दिल मुतमईन हो जाता है, लेकिन जुड़ता नहीं। दिल टूटने में एक सेकंड लगता है, लेकिन इसे जोड़ने में कई सदियां लग जाती हैं। हारून को अपने दिल के जुड़ने का इंतज़ार था। हाले बगैर किसी की तरफ देखे मैकानिकी अंदाज में आगे देखती जा रही थी। आंखें खुश्क थीं, चेहरा बेरौनक, बेतासुर, चाल शिकस्ता। उसके ज़हन में बस उमर की बातें गूंज रही थीं। आपके दुश्मन कोई और हैं हाले, मुझसे ज़्यादा बुरे, मुझसे ज़्यादा बड़े। उसने बेदर्दी से अपने कान से टॉप्स निकाल कर सड़क पर फेंका। उसके पीछे चलते उमर ने फ़ौरन झुक कर उसे उठा लिया।
जिस जिसने आपके साथ बुरा किया है, मैं उसको चौक पे खड़ा करके दरे मारूंगा। एकदम हल्की हल्की बौछार शुरू हुई। हाले ने दूसरा टॉप्स निकाल कर कहीं दूर फेंका और खुश आंखें सते हुए चेहरे के साथ आगे चलती गई। उसकी सर्द हील की टक टक सारे में गूंज रही थी। मेरा कसूर बस ये है कि उस रात मैं सो गया था। मैं आपके साथ इतना मुखलिस हूँ जितनी आप खुद भी नहीं। इसे मत फेंकिए, ये मुझे मेरी अम्मा ने दिया है। बारिश तेज़ हो रही थी, आवाज़ों का शोर भी बढ़ता जा रहा था। उसके भूरे बाल भीग रहे थे, उसके कर्ल खराब हो रहे थे। अब उसने अपने गले में मौजूद मोटी चेन एक झटके से नोच कर नीचे फेंक दी। स्याह आंखों वाले मर्द ने उसे भी उठा लिया। एकदम बारिश इतनी ज़ोर से बरसने लगी कि वो दोनों चंद पलों में भीग ही गए। लेकिन हाले को जैसे फ़र्क ही ना पड़ता हो। ऐसे ही एक बारिश एक बार पहले भी आई थी और उन दोनों के दरमियान बदगुमानी के शीशे को धुंधला कर गई थी। ये बारिश और उसके कतरे शफाफ थे, जिससे सारी बदगुमानियाँ धो दी थीं। बारिश तड़ातड़ बरस रही थी। एकदम उसके हील के चटकने की आवाज़ आई। वो लड़खड़ाते हुए गिरते गिरते बची। उमर फ़ौरन आगे आया था। क्या कर रही हैं? देख कर चलें। वो फिक्रमंदी से कह रहा था। वो दोनों एक दूसरे के आमने सामने खड़े थे। हाले को उसकी आंखों में देखने के लिए गर्दन ऊंची करनी पड़ी। वो शायद रो रही या शायद नहीं रोई थी। उसके चेहरे पर गिरे बारिश के कतरों ने भरम रख लिया था। चंद पल खामोशी की नज़र हुए वो दोनों इसी तरह भीगते खड़े रहे। फाइनली तुम बेगुनाह निकल आए। हाले की खोखली आवाज़ उसकी समातों से टकराई। इतना अरसा मैं तुम्हें तकलीफ़ देती रही, तुम पे शक करती रही, तुम्हें हर तरह से हर्ट करती रही और आखिर में क्या हुआ? वो ज़रा रुकी। तुम बेगुनाह निकल आए। मैं अब भी तुमसे नफ़रत करना चाहती हूँ, लेकिन नहीं हो रही। हम सुल्तान के दिल में एक बार नफ़रत आ जाए तो फिर निकलती नहीं। लेकिन मुझे अब लग रहा है कि मैं तुमसे अब कभी नफ़रत नहीं कर सकूँगी। उसकी आंखें सुर्ख पड़ रही थीं। उमर यकटक उसको देखता रहा। मुझे लग रहा है जैसे ये डेढ़ महीना हमारे दरमियान आया ही नहीं। तुम आज फिर से वही सड़क वाले ज़ख्मी लग रहे हो, वही मॉल वाले हमदर्द लग रहे हो। तुम आज फिर करीबी लग रहे हो, लेकिन एक ऐसा करीबी जो बहुत अनजान है। हम दोनों के दरमियान एक कनेक्शन है, लेकिन मुझे उसका सिरा नहीं मिल रहा। वो उसी तरह गर्दन ऊंची किए उसकी आंखों में देखकर कह रही थी। हाले सुल्तान ने अपनी ज़िंदगी में कभी अपनी गलती का एतराफ़ नहीं किया। कभी किया होगा मजबूरन, ज़रूरत के तहत, लेकिन कभी भी दिल से नहीं। उमर को उसकी आवाज़ के लिए लगी। मैं आज तुम्हारे सामने एतराफ़ करती हूँ, तुम सच्चे थे उमर और हाले बदगुमान। मेरे बाप ने सही कहा था, उमर ऐसा नहीं कर सकता। मैंने उनकी बात नहीं मानी। मैंने अपने बाप के फेवरेट इंसान को इतनी तकलीफ़ दी। मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ? उससे चेहरा हाथों में छुपा लिया था। बारिश तेज़ से तेज़ तर होती जा रही थी। उसका लिबास और बाल मुकम्मल भीग चुके थे। मैं रोज़े आखिरत अपने बाप को क्या मुंह दिखाऊंगी? मैं उनसे क्या कहूँगी? मैं तुम्हारे हिसाब में क्या जवाब दूंगी?
अल्लाह अल्लाह, ये कैसा अजाब है, अल्लाह अल्लाह। वो फूट फूट कर रो रही थी। वो सख्त तकलीफ़ में थी। उमर ने आहिस्तगी से उसके दोनों हाथ उसके चेहरे से हटाए, लेकिन उनको अपनी नर्म गिरफ्त में थामे रखा। हाले उन्हीं रंजीदा नज़रों से उसको देखती रही। बरसती बारिश और तेज़ हवाओं के दरमियान सड़क पर खड़े उन दोनों के पास बारिश में भीगने से ज़्यादा बड़े मसाइल थे।
मैं उमर हयात अपने बाप को भी माफ़ नहीं करता,
उसने अपने असली मध्यम लहजे में कहना शुरू किया।
लेकिन आज मैं हाले सुल्तान से कहता हूँ कि उसको मेरा कत्ल भी माफ़ है।
वक्त रुक गया, दिल रुक गए और वो कह गया,
जज साहब ने अगर रोज़े हशर आपसे कुछ पूछा तो मैं उनको जवाब दूंगा। उमर हयात अपनी बीवी के लिए हर दफ़ा जवाब देगा। जो कुछ भी हुआ उसे बुरा ख्वाब समझकर भूल जाएं। मैं आपको माफ़ करता हूँ, मैं आपको अपना कत्ल भी माफ़ करता हूँ।
वो ऐसे यकीन, ऐसे मान से कह रहा था कि हाले को अपना दिल रुकता महसूस हुआ।
आपका कसूर नहीं है, आपके सामने ऐसे सबूत थे जिनकी वजह से मैं मुजरिम लगता था। आपका कसूर नहीं है कि आपने फरवा पे शक नहीं किया, वो आपका ख़ानदान थी। ख़ानदान पे कोई शक नहीं करता, चाहे वो आपको जान से मारने की धमकी दे, चाहे जान से मार दें, लेकिन ख़ानदान पे कोई शक नहीं करता। अब आप खुद को कसूर नहीं देंगी और घर जाएंगी।
उससे जिस नरमी से उसके हाथ थाम रखे थे उसी नरमी से छोड़ भी दिए।
मैंने उस्मान को कॉल की है, वो आने वाला है, वो आएगा और आप उसके साथ घर जाएंगी। मैं दोबारा कह रहा हूँ, आप घर जाएंगी और अगर आप यहाँ से सीधा घर नहीं गई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
वो आज बिल्कुल मुख्तलिफ लग रहा था, संजीदा, फिक्रमंद, कहीं जाने के लिए जल्दबाज। क्या तुम मेरे साथ नहीं आओगे? उसका लहजा अब नॉर्मल था। उमर ने नफ़ी में सर हिलाया।
आज की रात नहीं, कम अज़ कम आज तो नहीं। मैं आज अपने वन एंड ओनली के पास जाऊंगा। मुझे हर नाकामी, हर कामयाबी उनके साथ शेयर करने की आदत है।
उसी वक्त उस्मान गाड़ी में बैठा उनको अपने करीब आता दिखाई दिया। क्या तुम्हें कभी मेरा रवैया बुरा नहीं लगा? इतने सारे वक्त में कभी भी? उमर के चेहरे पे एक ज़ख्मी तासुर आया।
हर मिनट, हर सेकंड, हर लम्हा मुझे हर बार आपकी बातें दिल को चीरती हुई महसूस होती थीं। आप वो वाहिद हस्ती हैं जिनकी आंखों में अपने लिए नाएतबारी, नफ़रत, गैर महफूजपन मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, लेकिन मैंने किया और जिनकी वजह से किया, मैं उनको खून के आंसू रुलाऊंगा।
उसी वक्त गाड़ी उनके पास आकर रुकी। उस्मान गाड़ी से बाहर आया। उमर ने उससे कुछ कहा, फिर हाले को गाड़ी में लाकर बिठाया। दरवाज़ा बंद करने से पहले वो रुका। गाड़ी के ऊपरी हिस्से पे हाथ रख के नीचे झुका। हाले की आंखों में देखा।
उमर हयात आपको अपना कत्ल भी माफ़ कर सकता है।
यकीन दहानी करवाई गई। मुकाबिल ने नम आंखें झपकाईं, गीले चेहरे पे आसूदगी फैली। उमर हयात ने उसका एतबार कमाया था। अब हाले को उसकी बातों पर एतबार करना चाहिए था। वो सीधा हुआ, गाड़ी आगे बढ़ गई। वो तब तक खड़ा रहा जब तक गाड़ी उसकी नज़रों से ओझल नहीं हो गई। वो अब मज़ीद इन आंखों में बेएतबारी नहीं देखेगा, उसे यकीन था। लेकिन शायद यकीन टूटने के लिए होते हैं। बारिश ने आज गोया ना थमने की कसम खा रखी थी।
वो बरसे ही जा रही थी, बरसे ही जा रही थी। उमर हयात की स्याह आंखें इस वक्त सपाट थीं, उनमें कोई जज्बा नहीं था। जैसे उसे शाहताज की बर्बादी से फ़र्क न पड़ा हो, जैसे उसे किसी भी चीज़ से कोई फ़र्क न पड़ा हो, या फिर शायद वो किसी और की तबाही देखना चाहता था। कब्रिस्तान की सारी कब्रें गीली हो गई थीं। आम दिनों में जो ज़रा सी रोशनी दूर से किसी घर या इमारत से कब्रिस्तान में पड़ती थी, आज बारिश और लाइट न होने की वजह से वो रोशनी भी नदारद थी। बारिश की वजह से मट्टी गीली होकर कीचड़ में बदल चुकी थी। वो अपने महंगे ब्रांडेड सूट की परवाह किए बगैर उस कीचड़ वाली ज़मीन पर बैठ गया। माथे पे बिखरे बाल गीले हो गए थे। हल्की भरी शेव में पानी के कतरे नुमाया थे। उसने अपना कोट बाजू पे डाला हुआ था। इस वक्त वो बस सफ़ेद शर्ट में मलबूस था। कब्रिस्तान की कीचड़ वाली गीली ज़मीन पर बैठते हुए उसे काफ़ी वक्त हो गया था। बहुत देर बाद उसकी ज़ुबान से चंद अल्फाज अदा हुए।
I miss you.
बहुत सारा नमकीन पानी अंदर धकेला।
आपको पता है, आज मैं आपकी बेटी की नज़रों में सुरखरू होकर आया हूँ।
वो आहिस्ता आहिस्ता कह रहा था।
मैं आपको बहुत याद करता हूँ, बहुत ज़्यादा। दस साल आपके अलावा कोई ताल्लुक़ बनाया ही नहीं, कोई ऐसा ताल्लुक़ जिससे सब कह सकूँ। लैल, सरदार, बाकी सब दोस्त वो लोग मुझसे सब कुछ कह देते हैं, लेकिन उमर नहीं कह सकता। उमर तो सब कुछ आपसे कहता था ना।
वो रुक गया, जैसे उनकी जानिब से जवाब की तवक्का थी। फिर ज़ख्मी मुस्कुराहट के साथ सर झटका।
मैं वहाज खान से मिलने भी गया था।
वो एक बार फिर रुका, हाथ सरेंडर करने के अंदाज में ऊपर उठा लिए।
ओके ओके, अब आप कहेंगे अपने बाप को नाम से मत बुलाओ, लेकिन मैं आपसे पूछता हूँ, मेरा बाप कहाँ था जब मुझे उसकी ज़रूरत थी? जब मैं बच्चा था, जब मैं जवान था, वो क्यों कभी मेरे लिए नहीं आया?
उसकी आवाज़ बुलंद हुई थी। आंखों का गुलाबीपन बढ़ने लगा था। चेहरे पे फैला इज़्तिराब मज़ीद बढ़ गया।
मैं बच्चा था मामू, मुझे ज़रूरत थी मेरे बाप की। हर बच्चे को ज़रूरत होती है। मैं कहता नहीं था, भरम रख लेता था। थोड़ा बहुत सुल्तान तो मैं भी हूँ, भरम रखने मुझे भी आते थे।
वो हंस पड़ा, लेकिन अगर तुम उसकी ये हंसी देख लो तो रो पड़ो।
जब किसी बच्चे का बाप उसको स्कूल से लेने आता था, मुझे मेरा बाप याद आता था।
वो यासत से कह रहा था।
जब किसी बच्चे का बाप उसको अपने कंधे पे उठाता था, तब मुझे मेरा बाप याद आता था। मुझे उनकी ज़रूरत थी यार, हमेशा थी।
वो बेबसी से कह रहा था। बरसती बारिश ने उसे तुरखम से देखा था।
शाम में सारे बच्चों के बाप उनके लिए शहर से पकौड़े लाते थे। किसी का बाप फ्रूट लाता था। मैं मोहल्ले का सबसे अमीर बच्चा था, लेकिन मैं कभी वैसे पकौड़े नहीं खा सका। मैं कभी वैसे फल नहीं खा सका। वो बहुत महंगे पकौड़े थे मामू, वो बहुत महंगे फल थे। ऐसे फल खाने के लिए बाप चाहिए होता है, और उमर इस मामले में बहुत गरीब था।
यकदम बारिश हल्की होती गई, लेकिन उमर की महरूमियाँ बढ़ती गईं।
मैंने सारी ज़िंदगी अपने बाप की मोहब्बत चाही, मुझे नहीं मिली, लेकिन मुझे तब इतना गुस्सा नहीं आता था। मुझे अब गुस्सा आता है, मुझे बहुत गुस्सा आता है जब मैं अपने दिल के हाथों मजबूर होकर अपने बाप को देखने जाता हूँ। उस वक्त उमर बेबस होता है।
उस वक्त बेबसी की कोई हद नहीं होती। मैं इतना बेबस नहीं बनना चाहता। मैं उनसे नफ़रत करना चाहता हूँ, इतनी कि उनका चेहरा देखकर कराहत आए। लेकिन हर बार वो चेहरा देखकर मुझे बस अपनी महरूमियाँ याद आती हैं। वो चेहरा मुझे मेरा चेहरा लगता है। हर बार जब वो मेरे सामने खड़े होते हैं तो मैं चाहता हूँ उनको अपने सामने से दूर कर दूँ, लेकिन हर बार मेरा दिल चाहता है।
वो रुका, आंखों में सुर्खी दौड़ गई, लब भींचने लगे।
हर बार मेरा दिल चाहता है कि मैं उनके गले लग जाऊं।
बिलाखिर उसने हारे हुए लहजे में कह दिया, साथ सर झुका लिया, शिकस्तगी से, बेबसी से।
लोग कहते हैं लड़कों के लिए पढ़ाई मुश्किल है, नौकरी मुश्किल है, घर चलाना मुश्किल है, शादी मुश्किल है, लेकिन
वो रुका।
लड़कों के लिए अपने बाप के गले लगना सबसे ज़्यादा मुश्किल है और मैं चाहता हूँ ये मुश्किल मुझ पे आए। मैं सारी ज़िंदगी यही चाहता हूँ था, अब भी चाहता हूँ, और अब जब चाहता हूँ तो खुद पे गुस्सा आता है।
वो बोलकर खामोश हो गया। शायद थक चुका था, शायद अल्फाज ख़त्म हो गए थे। बारिश थम चुकी थी, फ़िज़ा में हल्की हल्की खुनकी पैदा हो गई थी। गीली मिट्टी की खुशबू सारे में जंगल की आग की तरह फैलती गई। वो बैठा रहा, उसी तरह टांगे समेट कर सर झुकाए बैठा रहा। दफ़ातन उसे सर उठाया, मिराज सुल्तान की कब्र से ज़रा फासले वाली कब्र को देखा। चेहरे पर एक बार फिर मुलाल था। वो अपनी जगह से उठा, चंद कदम आगे आया और घुटनों के बल उस कब्र के पास बैठ गया। कब्र के कुतबे पे नगीन सुल्तान लिखा था। उमर ने उसके लिए कब्र पे अपना हाथ फेरा, गले में कुछ अटका।
मैं आपको भी मिस करता हूँ।
ज़रा रुका।
अम्मी।
उसके लबों से एक लफ्ज़ निकला। सारे कब्रिस्तान में भटकती रूहें भी शांत हो गईं।
आपको कभी देखा नहीं है, लेकिन फिर भी आपका चेहरा याद आता है। कभी आपसे मिला नहीं, लेकिन लगता है कोई मुलाकात अधूरी है। कभी बात ही नहीं की, लेकिन आपकी आवाज़ सुनना चाहता हूँ। मैं आपसे भी मोहब्बत करता हूँ। जितनी उस वहा जहान से नफ़रत है, उतनी मोहब्बत आपसे करता हूँ। काश आप मेरे साथ होती, काश आपने अपने बच्चे को बचाया होता। सब ख़त्म हो गया अम्मी, सब ख़त्म।
वो पीछे होकर बैठ गया, आंखें मूंदे किसी और जहां में चला गया। मिराज सुल्तान की स्याह कार एक बहुत बड़े निजी अस्पताल के बाहर खड़ी थी। राहदारी से चलते हुए अंदर हेड डॉक्टर के ऑफिस में आओ तो वहाँ दो बड़े बड़े सोफे रखे थे। एक तरफ डॉक्टर की मेज़ और उसके पीछे झांकती कुर्सी। मिराज सुल्तान और अठारह साल उमर हयात इन लंबे सोफ़ों में से एक सोफ़े पे बैठे थे। उनके सामने अस्पताल का डायरेक्टर किसर बालोच और एक सीनियर डॉक्टर बैठा था। सामने छोटी मेज़ पे मुख्तलिफ कागजात, रजिस्टर्स और फाइल्स रखी थीं। मेज़ के करीब तीन लोग बैठे थे। उन तीन लोगों के पास एक ही काम था, अठारह साल पहले अगस्त के महीने के सारे रजिस्टर्स, फाइल्स ढूंढना।
बिलाखिर उन तीन लोगों ने कोफत ज़दा और थके हुए सर उठाकर अपने सामने मौजूद लोगों को देखा। उनके हाथ में एक रजिस्टर था। सर, अगस्त का रजिस्टर यही है। ज़ख्मी, मुर्दा, इंजर्ड और सब लोगों की तफसील इसमें मौजूद है। डिलीवरी के लिए लाई जाने वाली तमाम औरतों की सारी तफसील इसके अंदर मौजूद है। उन तीनों में से एक अधेड़ उम्र नर्स बोली थी। मेराज ने उसके हाथ से रजिस्टर ले लिया। उमर खामोश ऑकवर्ड बैठा रहा। उन्होंने सत्रह अगस्त वाले सफ़ात खोले। वो सबके सब नाम पढ़ते गए, उंगली से नीचे करते गए। एक जगह वो ठहरे।
नगीन वहाज।
इस नाम पे वो रुक गए। आंखें तिरछी करके अपने पास बैठे नौ उम्र लड़के को देखा, फिर सर झटका। उधेड़ उम्र नर्स बता रही थी, उस दिन हमारे यहाँ छः डिलीवरीज हुई थी। वजह ये थी कि हमारी दो डॉक्टर छुट्टी पे थी और पीछे सिर्फ दो डॉक्टर्स थी। ये सब मैंने रिकॉर्ड में चेक किया है, नर्स कहे जा रही थी। मिराज सुल्तान ने अगला नाम देखा, फरिया गयासुद्दीन। वो झटक गए। ये तो फरवा की भाभी का नाम था। किसी शोबे के तहत उन्होंने अगले खाने में लिखा एड्रेस देखा, फिर मरीज़ के रिश्तेदारों के खाने में फरवा का नाम देखा। वो शशदर रह गए। क्या फरिया के यहाँ औलाद होने वाली थी? लेकिन अगर ऐसा कुछ था तो फरवा ने उन्हें बताया क्यों नहीं, बल्कि किसी को भी क्यों नहीं बताया? नगीन के रिश्ते से इनकार के बाद फरवा के ख़ानदान से सुल्तान ख़ानदान का मेलजोल बंद हो गया था। यहाँ तक कि फरवा के भाई को अपनी बहन से मिलने के लिए सुल्तान मंजिल आने की इजाज़त भी नहीं थी। हाँ, अगर फरवा मिलना चाहें तो अपने भाई के घर जा सकती थीं, लेकिन गयास की मौत के वक्त सुल्तान ख़ानदान का हर फ़र्द उनके घर गया था। फिर ऐसा क्या हुआ कि फरवा ने इतनी बड़ी खबर उन सबसे छुपा कर रखी? फरवा का तो फिर भी समझ में आता है, लेकिन उनकी अपनी बीवी ने भी उनसे ये सब छुपाया। फरिया के यहाँ मरा हुआ बेटा पैदा हुआ था। उन्होंने तमाम नाम चेक किए, लेकिन उनका जहन बार बार अपनी बहन के नाम पे जा रहा था। उन्होंने अपने जहन से हर ख्याल झटका और उठ खड़े हुए। उन्होंने उस दिन होने वाली तमाम डिलीवरीज की तफसीलात ले ली थीं, औरतों के नाम और उनके घर के पते। उस रोज़ जिन जिन नर्सेज की ड्यूटी थी उन सब के घर के पते और फ़ोन नंबर्स लेकर वो अस्पताल से निकल आए। अब वहाँ मज़ीद कुछ भी काम का नहीं था। कई दिन गुजरे, लेकिन कोई सिरा हाथ ना आया। मेराज ने उस दिन होने वाले तमाम केसेस देख लिए थे। उनके घर जाकर मुनासिब तरीके से सारी छानबीन कर ली थी। वो अगर तकून का एक सिरा पकड़ते थे तो दूसरा गायब होने लगता था। उसी तरह कि एक दिन वो नफीसा से मिलने पहुँचे। वो दोनों एक छोटे कॉफ़ी शॉप में बैठे थे। नफीसा कुछ बुझी बुझी थी। चिकनकारी के सफ़ेद सूट और सफ़ेद ही दुपट्टे में उनकी रंगत दमक रही थी। वो जब अमेरिका पढ़ने गई थी तब भी वो इसी तरह का बड़ा सा दुपट्टा ओढ़े रहती थीं। क्लास के कुछ मनचले और शरीर तलबा ने उनका नाम स्कार्फ माफिया रख छोड़ा था, लेकिन उनका ये नाम वो बस नफीसा की गैर मौजूदगी में ही लेते थे। अगर कभी कोई उनकी मौजूदगी में उनको इस नाम से पुकार लेता तो उनके साथ वो होता था कि उसकी माँ उसको रोए।
नफीसा, मुझे कुछ तो बताओ, तुम इतनी बेवकूफ़ तो नहीं लगती कि अस्पताल से किसी का बच्चा उठाया और आ गई। तुम क्यों मुझे पागल कर रही हो?
वो आजिज़ आ गए थे।
सीनियर, मैं आपको बता रही हूँ, मैं एक केस के सिलसिले में उस अस्पताल गई थी। मेरा काम हो गया था, लेकिन जब मैं निकलने लगी तब अस्पताल की बैक साइड की जानिब कचरे के ड्रम रखे थे। वहाँ वो बता रही थी जब मेराज ने नागवारी से उनकी बात काटी।
ये वर्स तुम मुझे एक लाख बार सुना चुकी हो।
वो पूरी तरह झुंझलाए थे। नफीसा ने कुछ नहीं कहा, वो बस खामोश बेजार बैठी रही। मेराज ने एक गहरा सांस लिया। नफीसा अब भी गायब दिमागी से कप के सिरे पर उंगली फेर रही थी। मेराज चंद लम्हा बागौर उनको देखते रहे, फिर आगे को हुए।
नफीसा, उमर ठीक है, वो मेरे पास है, वो एक हीरा है। तुम देखना मैं उसे तराश कर ऐसा बनाऊंगा कि दुनिया उस पर फ़ख्र करेगी। तुम मेरी बहन हो, मेरी दोस्त हो, तुम्हारा बेटा मेरा बेटा है। तुम उसकी इतनी फ़िक्र क्यों कर रही हो?
वो उनके चेहरे को देखते हुए फ़िक्रमंदी से कह रहे थे, अगर कोई आपसे आपकी हाले छीन ले तो क्या आप तब भी खुद को इसी तरह तसल्ली देंगे? उनकी आवाज़ में तंज़ नहीं था, वो बस पूछ रही थी। मैं जानती हूँ वो हीरा है, और आपको अपना हीरा कभी भी किसी दूसरे के हाथ या गले में अच्छा नहीं लगता। वो मेरा हीरा है, उसे मेरे पास रहना चाहिए था। अठारह साल से मेरे घर को और मुझे उमर के अलावा किसी और चीज़ की आदत नहीं रही। अब मैं इस घर में क्या करूँ? वो मेराज को देखते हुए हल्की आवाज़ में कह रही थी। मेरे काम, मेरा दिन तो उमर से शुरू होकर उमर ही पे ख़त्म होता था। अब पता ही नहीं चलता दिन शुरू कब हुआ और कब ख़त्म। वो मेरा बेटा है, उसे खुदा ने मेरे लिए भेजा है, फिर ले क्यों लिया? उनकी आवाज़ में रंज था।
मैं तुम्हें समझ सकता हूँ। मैं
आप नहीं समझ सकते सीनियर। नफीसा ने कती अंदाज में उनकी बात काटी। आपकी औलाद आपकी मोहब्बत को ज़िद का नाम देकर छोड़कर नहीं गई। आपकी औलाद आपके पास है। आग को दूर से देखकर बस खौफ आता है, जब तक जलोगे नहीं दर्द का अंदाज़ा नहीं होता।
मैंने भी दस साल औलाद के बगैर गुजारे हैं नफीसा, मैं औलाद का दर्द समझ सकता हूँ।
उन्होंने बुरा माना था। नफीसा आगे को हुई, अपनी स्याह ज़हीन आंखें उनके चेहरे पर गाड़ दी। आपको दिया ही नहीं गया सीनियर, आप उस चीज़ के लिए तरसे हैं, मुझसे देकर छीना गया है और मैं तड़प रही हूँ। हम दोनों की तकालीफ मुख्तलिफ हैं। वो बोलकर एक बार फिर यहाँ से वहाँ देखने लगी। मेराज चंद लम्हा सोचते रहे, फिर नफीसा को देखा।
बैरिस्टर नफीसा हयात।
उन्होंने एक तहक्कुम से उनको पुकारा। ये कुछ देर कबल वाले मेराज नहीं थे। नफीसा चौंक गई।
मैं जस्टिस मेराज आपसे सवाल करता हूँ कि सत्रह अगस्त का वाक़या आप मुझे एक वकील की हैसियत से सुनाएं। ना एक लफ्ज़ झूठ, ना कोई अजाफी सच, ना आप कोई बात छुपाएं और ना कोई बात बढ़ा चढ़ा कर बताएं। मैं आपसे सवाल करता हूँ और आप मुझे जवाब दें हैं, उमर हयात की माँ की हैसियत से नहीं, बैरिस्टर नफीसा हयात की हैसियत से।
नफीसा बगैर पलक झपकाए सांस रोके उनको सुन रही थी। ऐसा लग रहा था कि इस तरह की पुकार को सुने हुए भी एक अरसा गुजर गया हो। उमर हयात को अंदाज़ा भी नहीं था वो जिस औरत को ज़िद्दी कहकर छोड़ आया था, वो औरत उसके लिए अपना इश्क छोड़ चुकी थी। नफीसा सीधी होकर बैठ गई। आंखों में अठारह साल पहले के सारे मनाजिर घूम गए। अब वो एक गमज़दा माँ नहीं थी, वो एक ज़ीरक वकील थी और वकीलों ने भला कभी झोल वाला काम किया था। ये एक खस्ता हाल इमारत थी जिसका असल रंग तो अब शायद उसके मिस्त्री को भी याद ना होगा। ज़माने की धूल और बनने के बाद पेंट न करवाने की ज़हमत ने इस इमारत को ऐसा पीला सर्द रंग बख्शा था कि देखकर जी खराब होने लगे। उमर हयात मेराज सुल्तान की मैयत में इस बिल्डिंग की टूटी फूटी सीढ़ियाँ और मैल से चिकनी हो चुकी रेलिंग के साथ चलता हुआ ऊपरी मंजिल की तरफ जा रहा था। दीवारें सीलन ज़दा और प्लस्तर जगह जगह से उखड़ा हुआ था। दूसरी मंजिल पर जाकर वो दाएं तरफ राहदारी में मुड़ गए। चंद कदम चलने के बाद अब उनके सामने एक फ्लैट का दरवाज़ा था। सफ़ेद टी शर्ट वाले लड़के ने जो ही बेल पे हाथ रखा, करंट खाकर पीछे हुआ। मेराज सुल्तान ने तंज़िया नज़रों से उसको देखा, फिर मिट्टी से भरी मैल वाली बेल को देखा।
कराए बेबी। हम्म।
अब उन्होंने एक मगरूर अंदाज में अपनी शहादत की उंगली बेल पर रखी और अगले ही सेकंड करंट खाकर दूर हुए। बस साबित हुआ कि उस घंटी में वाकई करंट था।
कराए अंकल।
वो उनसे ज़्यादा तंज़िया लहजे में बोला। मेराज कुलसते रह गए। उसी वक्त दरवाज़ा खुला और एक बनियान में मलबूस छोटे कद का मोटा आदमी बाहर आया। अपने सामने खड़े सूटेड बूटेड आदमी को देखा, ज़रा हफ़्ज़दा हुआ। मेराज ने उससे अंदर आने की इजाज़त मांगी। कुछ तज़ब्ज़ुब के बाद वो उन्हें अंदर ले आया था।
आप किससे मिलना चाहते हैं?
वो मोटा आदमी उनको अंदर ले जाते हुए पूछ रहा था।
तुम्हारी बीबी हबीबा से, वो जो किसी ज़माने में नर्स हुआ करती थी।
मेराज उसके पीछे चलते हुए बोले। दफ़ातन वो आदमी रुका।
वो किसी से नहीं मिलती है। कमबख्त को जब से इस फालिज के मर्ज़ से घेरा है, सारा सारा दिन कमरे में पड़ी रहती है। घर का काम, बाहर का काम सब मैं खुद ही देखता हूँ। आप किस सिलसिले में उससे मिलना चाहते हैं?
वो बोलते हुए उनको एक कमरे में ले आया जहाँ कदीम तर्ज के तीन पुराने सोफे रखे थे। मेराज सुल्तान और उमर उनमें से एक लंबे सोफे पे बैठ गए।
अच्छा हाँ, अब मैं समझा। ज़रूर आपको अपने घर के किसी बुज़ुर्ग के लिए नर्स चाहिए होगी। लेकिन देखिए मैं बता रहा हूँ ना, मेरी औरत काम नहीं कर सकती, उसके हाथ अब कांपते हैं।
उन दोनों को कुछ ना बोलते देखकर उससे खुद ही अंदाज़ा लगाया।
क्या ही बेहतर हो कि तुम अंदाजे लगाना छोड़ दो और अपनी बीवी को बुला लाओ।
मेराज सारे वक्त में पहली बार बोले थे। आदमी बगैर सवाल किए साथ वाले कमरे की जानिब बढ़ गया। थोड़ी देर बाद जब वो वापस आया तो उसके साथ कोई चालीस पैंतालीस साल औरत थी जिसने अपना चेहरा मुकम्मल ढांप रखा था, ऐसे कि बस आंखें नज़र आ रही थीं। वो उनके सामने वाले सोफे पर आकर बैठी। उमर और मेराज बागौर उसे देखते रहे।
आपको मुझसे क्या काम है?
मेराज को उसका बोलना ज़रा अजीब लगा। फिर अंदाज़ा हुआ कि शायद ऐसा फालिज की वजह से है। मेराज ने बगैर कुछ कहे अपनी जेब से नफीसा की एक दरमियाने साइज़ की तस्वीर निकाली और उसके सामने रख दी।
इस औरत को जानती हो?
औरत ने दो उंगलियों से तस्वीर का कोना पकड़ा, तस्वीर को चेहरे के करीब ले गई। उसकी आंखों में सनाशाई की रुमक आई जिसे वो अगले ही पल छुपा गई।
मैं नहीं जानती।
वो फ़ौरन अपनी घबराहट पे काबू पाते हुए बोली थी। उसी वक्त उसका शौहर ट्रे में दो कप चाय रखे अंदर आया। वो सादा सा था, पुरखलूस सा।
ये औरत आपसे तीन बार मिली है और एक इंसान का हाफ़िज़ा इतना अच्छा होता ही है कि तीन बार मिलने वाले इंसान उसे याद रहें।
अब के उमर ज़रा तलखी से बोला,
मैं इसे नहीं जानती, मुझे कुछ याद नहीं है। आप लोग, आप प्लीज़ यहाँ से चले जाएं।
वो यकदम बड़बड़ाने लगी थी। मेराज सुल्तान ने पुरसकून नज़रों से उसे देखा, पीछे को टेक लगाई और अपना कप उठाया और एक घूंट भरा, लेकिन फिर एक कड़वा सा मुंह बनाकर कप वापस रखा। उमर ने नागवारी से उनको देखा।
अमीरों के चोंचले।
वो कहते हुए उठा।
देखें बीबी, मैं भी जानता हूँ और आप भी जानती हैं कि सच क्या है। वो बच्चा जिसे आप उस दिन कूड़े में फेंक रही थी।
वो कहते हुए उसके करीब आया। अस्पताल के रजिस्टर की लिस्ट उसके सामने रखी।
इन छह नामों में से वो बच्चा किसका था?
उमर का लहजा हद दर्जा संजीदा था, आंखें बेतासुर सपाट। वो औरत अब घबराने लगी थी।
हबीबा, अगर कुछ जानती हो तो बता दो, क्यों शरीफ लोगों को तंग करती हो?
अब ये उसका शौहर बोला था।
मैंने कहा ना, मैं कुछ नहीं जानती, समझ नहीं आती तुम्हें एक बात। अभी के अभी मेरे घर से निकल जाओ।
यकदम वो हलक के बल चीखी थी। दूर अंदर कहीं उमर का दिल ज़ोर से धड़क रहा था, हाथ कांप रहे थे। वो कभी ऐसी सूरत हाल में नहीं फंसा था, लेकिन वो अच्छा अदाकार था, बहुत अच्छा। वो उसी तरह संजीदा खड़ा रहा।
आप मेरी मदद नहीं करेंगी? मैं कुछ नहीं जानती।
वो एक बार फिर नम आंखों से चिल्लाई। उससे अपनी जेब से एक कागज़ निकाला और उसे उस औरत के आगे लहराया।
ये फ्लैट मैं आज उसके मालिक से खरीद चुका हूँ, लिहाजा अपना बोरिया बिस्तर समेटो और अभी के अभी मेरे घर से निकल जाओ, वरना मैं अपने लड़के बुलवाऊंगा और वो लोग आपका सामान उठा उठा कर बाहर फेंकेंगे।
वो आंखों में सख्ती लिए एक एक लफ्ज़ पे जोर देता कह रहा था। हबीबा का खून खुश्क होने लगा था। उमर कहे गया,
और तुम्हारा शौहर जिस वर्कशॉप पे काम करता है वो मेरे बाप के दोस्त की वर्कशॉप है। कल तक तुम्हारा शौहर काम से फारिग होगा। सोचो तुम्हारा क्या होगा हबीबा। तुम्हारा इलाज, हॉस्पिटल में पढ़ने वाली तुम्हारी बेटी का खर्चा, तुम्हारे घर का राशन कहाँ से लाओगी ये सब? तुम भूखी मर जाओगी और अगर भूख से ना मरी तो तुम्हारी बीमारियां तुम्हें मार देंगी। अब फैसला तुम्हारा है, हकीकत या फिर तड़पड़तरी।
वो ऐसे ठंडे ठार लहजे में बोला कि हबीबा के साथ उसके शौहर की रीढ़ की हड्डी में भी सनसनी दौड़ गई। हबीबा तब से सोफे पे गिरी, चेहरे का रंग उतर गया था। मेराज सुल्तान को सोफे से यकीन था कि ये मकान की मालकी सब ड्रामा था, ब्लैकमेलर की औलाद ना हो। उमर वापस अपनी जगह पे बैठा, चाय का कप उठाया और उसके बोलने का मुंतज़िर रहा। फिर चाय का कप होंठों तक ले गया, लेकिन अगले ही लम्हे एक इंतहाई बुरी शक्ल बनाते हुए उसे कप नीचे रखा। मेराज उसी को देख रहे थे, उसके कान के पास झुके।
हम अमीरों के चोंचले तो समझ आते हैं, लेकिन तुम गरीबों के इतने नखरे क्यों हैं?
वो मासूमियत से पूछ रहे थे। मैं इस औरत के अलावा दो और औरतों को भी जानती हूँ, हबीबा ने मरी मरी आवाज़ में कहना शुरू किया। उमर और मेराज पूरे के पूरे उसकी जानिब मुतवज्जह हो गए।
मैं उस औरत को कैसे भूल सकती हूँ? ये मेरी नौकरी खा गई।
उससे कहना शुरू किया।
उस दिन फरवा और हसीना मेटर्निटी रूम के बाहर बेंच पे बैठी थी। गो के ऐसे अमरा के लिए इस तरह के बड़े बड़े अस्पतालों में शाहाना वेटिंग रूम्स बने थे, लेकिन इस वक्त वो दोनों सख्त परेशान थीं। हसीना के हाथ में छोटी तस्बीह थी, जिसके दाने हर सेकंड गिरते जा रहे थे। हल्के भूरे रंग के लॉन की कमीज शलवार में मलबूस, चेहरे के गिर्द भूरा दुपट्टा ओढ़े वो बावकार लग रही थीं। दफ़अतन उनका हाथ रुका। फैंसी लॉन के स्लीवलेस ड्रेस में और चेहरे पर परफेक्ट मेकअप किए फरवा के चेहरे को देखा। वो इस दौर में कई खूबसूरत औरतों की हुस्न को मात देती थी। फरवा, उनकी पुकार पे वो मुड़ी। मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। क्या होता अगर तुम मुझे फरीहा की हालत के बारे में बता देती? उनके लहजे में शिकवा था। फरवा के चेहरे के तासुरात सपाट हो गए।
मेरी भाभी मेरा ख़ानदान है। उनके अच्छे बुरे की खबर बस मुझे होनी चाहिए। उनकी खुशी और गम से बस मेरा ताल्लुक़ होना चाहिए। सुल्तान मंजिल के लोगों की पहले भी हम पर बहुत मेहरबानियाँ हैं, मज़ीद नहीं चाहती मैं।
उनके हर हर लफ्ज़ में तल्खी थी। लेकिन फरवा फिर भी हसीना ने कुछ कहना चाहा।
बस भाभी प्लीज़, मैं इस वक्त बहुत परेशान हूँ और खुश भी। मेरे भाई की नस्ल आने वाली है। काफ़ी अरसा बाद हमारे ख़ानदान में भी कोई खुशी आ रही है, उसे स्पॉइल मत करें।
उनका अंदाज़ कतई था। दफ़ातन वो चौंकी। अस्पताल के जिस कमरे में फरिया थी, उनकी डॉक्टर हाथ से दस्ताने उतारती बाहर आ रही थी। उनका चेहरा सता हुआ था। फरवा को बेख्तियार कुछ गलत होने का एहसास हुआ। वो आंखों की साकत पुतलियों के साथ उनको अपने करीब आते देख रही थी। डॉक्टर उनके करीब आकर रुकी। एक हाथ फरवा के बरहना बाजू पर रखा।
बेची हुई है,
उन्होंने फरवा के चेहरे को देखते हुए कहा। वो फरवा की बेस्ट फ्रेंड थी।
मेरी भाभी।
फरवा ने बस दो लफ्ज़ पूछे। फरवा देखो, वो बहुत वीक थी, वो ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो गई थी। वो आदत के बरखिलाफ़ लंबी तमहीद बांध रही थी। हमने पूरी कोशिश की लेकिन वो सर्वाइव नहीं कर सकी। I am sorry for your loss honey. Farwa ठंडे सफ़ेद चेहरे के साथ पीछे हुई थी। हसीना ने आगे बढ़कर उनको थामना चाहा, लेकिन उन्होंने हाथ झटक दिए। वो धुंधली होती आंखों से चंद कदम चली और फिर बेंच पे बैठ गई। एक पल को जैसे सारी दुनिया थम गई हो। चंद मोटे मोटे आंसू उनकी आंखों से निकले और मार्बल के फर्श पर गिर के बेतौकीर हुए। ये यकीन नगीन का मनहूस साया था जो उनकी भाभी को खा गया, जो उनके भाई को खा गया और अब बहुत जल्द यहाँ से चंद कदम दूर उस कमरे में पड़ी बच्ची को खा जाएगा। हसीना उनके करीब बैठी कुछ कह रही थी, कोई तसल्ली, कोई दिलासा। यकदम वो उठी।
मुझे मेरे ख़ानदान के इस आखिरी इजाफे को देखना है।
उनकी आंखें खुश थीं, चेहरा सपाट। इन चंद मिनट की बच्ची को उठाते वक्त फरवा को ऐसे लगा था जैसे ये बहुत बड़ा बोझ हो, जैसे किसी ने उन पे अपनी औलाद से ज़्यादा बड़ी जिम्मेदारी डाल दी हो। उन्होंने झुककर बच्चे का माथा चूमा।
फरवा तुम्हारे लिए जान दे भी सकती है और ले भी सकती है मेहरमा।
उन्होंने बच्ची को नाम दिया। एक वसक एक मान से कहा गया। उससे जैसे उस कमज़ोर नहीफ बच्ची के कानों में मुसरता सुनाया हो।
अब तुम क्या करोगी फरवा? क्या तुम इसे अपने साथ रखने वाली हो?
डॉक्टर बिनिश पूछ रही थी। हसीना किसी कॉल पे बात करते हुए बाहर चली गई थी।
मैं इसे पालूंगी, ये मेरी बेटी है, मेरा खानदान। वो अब तक उस बच्ची को ही देख रही थी। देखो फरवा, तुम इसकी फुप्पो हो, तुम इसके लिए बेहतरीन फैसला ले सकती हो, लेकिन फिर भी मैं तुमसे कहूँगी कि जो भी फैसला लो पहले बहुत सोच समझ लेना। सुल्तान मंजिल में तुम्हारे भाई की बेटी की क्या औकात होगी, वो कह रही थी। और फरवा अब के सर उठाकर उनको सुन रही थी। इस बच्ची को वहाँ से बस नफ़रत ही मिलेगी, और अगर नफ़रत ना मिली तो महरूमियाँ मिलेंगी। सोचो फरवा, कौन कबूल करेगा इसे? क्या तुम इसे नगीन के होने वाले बच्चे और सफ़ीर जैसा लाइफस्टाइल दे सकोगी? मैं दे सकती हूँ, ये मेरी भतीजी है, उस घर पे मेरा हक है, मैं उनकी बहू हूँ। यही तो बात है कि तुम बहू हो और नगीन बेटी, उसका बच्चा एक सुल्तान होगा और तुम्हारी भतीजी क्या वो सारी ज़िंदगी किसी के टुकड़ों पे पलेगी? क्या सारी ज़िंदगी भीख का खाएगी? तुम उसे एक बहुत गंदी ज़िंदगी देने जा रही हो। मैं तुमसे फिर कहूँगी सोच लो। वैसे अगर मैं नगीन की डॉक्टर होती तो कह देती ये नगीन की बेटी है, उसके यहाँ जुड़वा बच्चे हुए हैं। फरवा सुन सी उसको सुने गई, ये मैं क्या बकवास कर रही हूँ। ज़ेबनिश ने खुद को ही टोक दिया। एक बार फिर से फरवा का बाजू धपका और बाहर निकल गई। वो बच्ची को वही नर्स के छोड़ के वो बाहर चली गई। उसके दिमाग को एक सुराग मिल गया था, अब बस उसको पे काम करना था। बाहर हसीना उसी तरह दुपट्टा चेहरे की गिर लपेटे अपनी तस्वीर में मशगूल थी। फरवा छोटे छोटे कदम लेती उनके पास आकर बैठ गई। बॉडी कब तक मिल जाएगी फरवा? उन्होंने नॉर्मल अंदाज में पूछा। पता नहीं, मुझे कुछ पता नहीं, वो थकान से कह रही थी। वो बॉडी को गुस्ल के लिए लेकर गए हैं और मेरी भाभी के पास उनके आखिरी गुस्ल में उनके ख़ानदान का कोई फ़र्द नहीं होगा। क्या ये जुल्म नहीं है? उन्होंने गीली आंखों से हसीना का चेहरा देखा। इस रहम दिल औरत का दिल फ़ौरन पसीजा। ऐसी बातें क्यों कर रही हो फरवा? तुम उसके पास जा सकती हो, ख़ानदान का कोई एक फ़र्द जा सकता है। तुम अपनी भाभी के आखिरी वक्त में उसके साथ रह सकती हो। मैं नहीं जा सकती, मैं नहीं जा सकती, वो आवाज़ के साथ रोने लगी। मैं उनको देखूंगी तो मुझे अब्बा याद आएंगे, मैं उनको देखूंगी तो अम्मा याद आएंगी। आंसू उनकी आंखों से गिरते जा रहे थे। मैं उनको देखूंगी तो मुझे मेरा भाई याद आएगा। मैं अपने ख़ानदान की लाशें देख देख कर थक चुकी हूँ भाभी, मैं उनको नहीं देख सकती। उनके आखिरी वक्त में मैं उनके साथ नहीं रह सकती। अब ये अस्पताल का इंतज़ामिया चाहे उनकी लाश के साथ बेहुरमती करे, चाहे उनके जिस्म से ऑर्गन निकाल ले, मैं कुछ नहीं कर सकूँगी। मैं क़यामत के दिन अपने भाई को क्या मुंह दिखाऊंगी? मैं क्या करूँगी? वो बुलंद आवाज़ से रोते हुए कही जा रही थी। हसीना उनको देखकर रोने लगी थी। वो ऐसी ही थी, मासूम, हमदर्द। तुम फिक्र मत करो फरवा, मैं हूँ ना, मैं उनके पास चली जाऊंगी, बल्कि मैं जा रही हूँ। तुम मेरी बहनों जैसी हो, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूँ। फिक्र मत करो, मैं जाती हूँ। उनके जाल में फंस चुकी थी। फरवा ने गीली ममनून आंखें उठाकर उनको देखा।
मैं आपका ये एहसान सारी ज़िंदगी नहीं भूलूंगी भाभी। हसीना ने उनका हाथ दबाकर उनको तसल्ली दी थी। फरवा ने पास खड़ी हबीबा नर्स को बुलाया था। इन्हें ले जाओ। वो उनको ले जाती जब एक और मोटी नर्स वहाँ आ गई। हबीबा ने उसको रास्ता समझाया और हसीना को उसके साथ रवाना कर दिया। वो तब तक उस बेंच पे बैठी रही जब तक हसीना उनकी नज़रों से ओझल नहीं हो गई। उनके जाने के बाद वो उठी थी पूरे करोफर पूरी शान के साथ। ये फरवा कोई मुख्तलिफ औरत थी। उसी वक्त नगीन के कमरे से डॉक्टर बाहर आई। उनका चेहरा खुशी से तमतमा रहा था। नगीन का केस एक क्रिटिकल केस था। उसमें कामयाबी के बाद इतनी खुशी तो लाजिम थी। मुबारक हो, बेटा हुआ है, सेहतमंद और तंदुरुस्त। माँ और बच्चा दोनों बिल्कुल ठीक हैं। आपको बहुत बहुत मुबारक हो। यूसुफ साहब यकीनन बहुत खुश होंगे। फरवा बगैर कुछ कहे उसके बिल्कुल करीब आकर खड़ी हुई। अपनी पूरी आंखें उसके चेहरे पे गाड़ दी। बेटा हुआ है। हम्म, ये अल्फाज ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। बेटा हुआ है लेकिन मरा हुआ। उसे जहर उगला। ये अल्फाज कितने खूबसूरत और अनएक्सपेक्टेड है ना। तुम अपने अल्फाज बदलने का क्या लोगी डॉक्टर? डॉक्टर जैसे उस राहदारी में खड़े खड़े पत्थर का मुजस्समा बन गई थी। फरवा उनके कान के पास मध्यम आवाज़ में कही जा रही थी, तुम्हारे पास इनकार की गुंजाइश नहीं है। इस अस्पताल में तुम्हारी कोई औकात नहीं है। आज तुम्हारी सीनियर डॉक्टर्स छुट्टी पे हैं, इसलिए आज तुम्हें दो केसेस मिले हैं। लेकिन सोचो जब वो दोनों वापस आ जाएंगी तब क्या होगा? तुम एक बार फिर ज़ीरो हो जाओगी। एक बार फिर अपने कैबिन में बैठी कुढ़ती रहोगी। तुम्हें यहाँ आए हुए दो साल हो गए हैं, लेकिन तुम्हें यहाँ बामुश्किल कोई पचास केसेस मिले होंगे। तुम कब तक अपने सीनियर से इस तरह दबती रहोगी? कब तक तुम ज़ीरो रहोगी? आस पास गुजरती नर्सेस लोग और ओट में खड़ी हबीबा वो उन सबसे बेनियाज कही जा रही थी। हर महल में एक राजा गिद्ध और एक मलका गिद्ध होती है। जिस तरह इस महल में है, राजा गिद्ध और मलका गिद्ध हर जिस्म पे टूट पड़ते हैं और उनका सारा मांस नोच लेते हैं, एक एक बोटी खा जाते हैं। आखिर में बचता है क्या? छीछड़े, सड़ा हुआ गंदा मांस वो तुम जैसों को मिलता है। महकूम गिद्ध वो शुरू से ऐसा बचा हुआ सड़ा और गंदा मांस खाने के आदी हो जाते हैं और फिर सारी ज़िंदगी वो इसी तरह सड़ी हुई गंदे बदबूदार मांस जैसी ज़िंदगी गुजारते हैं। क्या तुम ऐसी ज़िंदगी गुजारना चाहोगी? क्या तुम महकूम गिद्ध रहोगी या फिर मलका गिद्ध बनना चाहोगी? ज़हनी सांस रोके उसको सुनती रही। फरवा खामोश हुई तो जैसे एक तिलिस्म टूटा। मेरे सीनियर्स अस्पताल का अमला क्या आप संभाल लेंगी? वो मान गई थी, बाखुदा वो मान गई थी। लेकिन गुनाह से पहले हर इंसान खुद को एक तसल्ली देता है, अपने बचाव का सामान पैदा करता है। फरवा मुस्कुराई। क्या तुम्हें पता है राजा गिद्ध और मलका गिद्ध के ऊपर कौन होता है?
वो कौन होता है जो उन्हें लाशें फराहम करता है? वो कौन होता है जो गिद्धों का हाकिम होता है, जो गिद्धों से भी ज़्यादा चालाक, ज़्यादा ताकतवर होता है? वो उसकी आंखों में आंखें डालकर सरगोशी में पूछ रही थी। ज़ेबनिश बस उसको देखती रही। उसकी गर्दन बेख्तियार नफ़ी में हिली। वो इंसान होता है और मैं इंसान हूँ, गिद्धों से ज़्यादा ताकतवर, शरीर और उनसे ज़्यादा हाकिम। इस अस्पताल का इंतज़ामिया हम जैसे इंसानों की फेंकी हुई लाशों पे पलता है। तुम उनकी फ़िक्र ना करो, मैं उनको देख लूँगी। तुम मुझे ये बताओ तुम क्या चाहती हो? आप क्या दे सकती हैं? उसका ज़मीर उसे आवाज़ दे रहा था, चुप रहने को कह रहा था, यहाँ से चले जाने को कह रहा था, लेकिन ज़ेबनिश के कदम जम चुके थे। फिर से हसद से उसके अंदर का शर गालिब आ चुका था। जब महकूम गिद्ध ने मलका बनने का फैसला कर ही लिया है तो उसे अपना महल भी तो चाहिए होगा ना। फरवा ज़रा पीछे को हुई, दोनों हाथ खोलकर बाजू फैला लिए। इस महल से ज़्यादा बड़ा, ज़्यादा पुरताइश मलका को अब आवारा गिद्धों की तरह नहीं रहना चाहिए, है ना? फरवा ने उसके चेहरे को देखते हुए पूछा। उसी वक्त उन्होंने राहदारी में हसीना को आते देखा। पूरे चूड़े वाली नफीस सी औरत उनके पास आकर रुकी। उनके चेहरे पे परेशानी थी, पुरखुलूस सी फिक्रमंदी थी। डॉक्टर क्या हुआ? क्या नगीन ठीक है? क्या उसका बच्चा ठीक है? वो फिक्रमंदी से पूछ रही थी। डॉक्टर ने एक नज़र फरवा को देखा, फिर ठंडी आंखों से हसीना को देखा। हम बच्चे को नहीं बचा सके, वी आर सॉरी। उनके लहजे में ना प्रोफेशनलिज्म था ना इंसानियत। उनकी आवाज़ एक मांस सोचने वाली गिद्ध की आवाज़ थी। हसीना बेयकीनी से पीछे हटी, उनकी आंखें पथरा गईं। बात बच्चे की नहीं थी, बात नगीन की भी नहीं थी, बात वहाज की थी। वो वहाज जिसने सिर्फ इस बच्चे की खातिर अपना ताल्लुक़ नगीन के साथ दुरुस्त रखा था, वरना इससे पहले नगीन के जिस्म पे मारे निशानों से कौन नावाकिफ था। डॉक्टर किसी तरह उनको सहारा देती अपने केबिन में ले गई। पीछे फरवा को काम मुकम्मल करने का इशारा किया। फरवा अंदर गई। नगीन नीम गनूदगी में थी। कॉट में पड़ा बच्चा खामोश था। उसके पास बस एक नर्स थी, हबीबा। फरवा छोटे छोटे कदम लेती कॉट में पड़े बच्चे के करीब आई, फिर झुककर बच्चा उठा लिया। उसकी आंखें बंद थीं। वो साथ वाले कमरे में पड़ी बच्चे से ज़्यादा सेहतमंद था, पूरे माह का तंदुरुस्त बच्चा। तुम इस दुनिया में आ गए, लेकिन वक्त गलत था। फरवा ने उसके चेहरे को देखते हुए कहना शुरू किया, मुझे तुमसे कुछ ज़्यादा नहीं चाहिए, मुझे तुमसे बस तुम्हारा bakht चाहिए। वो ऐसे कह रही थी जैसे वो उसकी बात सुन रहा हो। पास खड़ी हबीबा को उससे खौफ आया था। तुम अगर आ गए तो तुम वहाज के घर नहीं रहोगे। यूसुफ सुल्तान तुम्हें सुल्तान मंजिल ले आएगा और फिर बताओ क्या होगा। वो एक ल, दो लम्हा रुकी। मेहरमा दब जाएगी, जिस तरह नगीन की मौजूदगी में मैं दबती रहती हूँ, छुपती रहती हूँ। हमारी दोस्ती में वो हमेशा गालिब रही, हालांकि मैं ज़्यादा खूबसूरत थी। देखो मुझे, मैं नगीन से ज़्यादा खूबसूरत हूँ ना।
उसे हबीबा को देखकर पूछा। वो चंद लम्हा टुकर टुकर उसका चेहरा देखती रही, फिर नज़र मोड़कर ज़रा फासले पे लेटी औरत को देखा। यकीनन फरवा ज़्यादा खूबसूरत थी, लेकिन बेहयाई हुस्न खा जाती है, बेबाकी हुस्न को बेकशिश कर देती है। जिस तरह इस वक्त फरवा के हुस्न को दो टक्के का कर दिया था, लेकिन वो इस औरत से खौफजदा थी, सो इस बात में सर हिला दिया। तुम आ जाओगे तो मेहरमा का bakht खा जाओगे, उसकी मौजूदगी खा जाओगे, उसकी कशिश खा जाओगे। तुम आसेब हो, अपनी माँ की तरह मैं तुम्हें अपनी बच्ची का bakht खाने नहीं दूंगी। तुम्हें अपनी माँ के गुनाहों की सज़ा भुगतनी होगी। तुम्हारी माँ ने मेरे भाई से शादी इसलिए नहीं की थी क्योंकि वो मेरा भाई था। उसे मेरे से जुड़े हर शख्स से नफरत थी। वो कहती है सांपों के बिल से सांप ही निकलते हैं। क्या हो कि एक ऐसा ही सांप मैं उसकी झोली में डाल दूं। उससे एक नज़र नगीन को देखा। मुझे तुमसे कोई मसला नहीं है, ना तुमसे कोई नफरत है, लेकिन जिस तरह वालदैन के तुर्के पे बच्चों का हक होता है, उसी तरह वालदैन का बोया हुआ काटना बच्चों का फ़र्ज़ होता है। तुम अपनी माँ का बोया काटोगे, मैं तुम्हें गर्क करूँगी। मैं वक्त की खुदा हूँ, मैं तुम्हारा bakht दरबदरी लिखूँगी, मैं तुम्हारे bakht में तड़प लिखूँगी, सिसक सिसक कर मरना लिखूँगी। तुम शहंशाह होकर गुलामों जैसी ज़िंदगी गुजारोगे। उसे ठंडी सख्त आवाज़ में कहते हुए उस बच्चे को हबीबा को थमाया। जहन्नम रसीद कर दो इसे। बीबी, मैं क्या करूँगी? देखें ये कैसा प्यारा बच्चा है, इसको किसी यतीम खाने में दे दें। फरवा उसको सुने बगैर कमरे में मौजूद डस्टबिन की तरफ गई थी और उसके ऊपर चढ़ा हुआ स्याह शॉपर उतार कर बच्चे को झपट कर उसके हाथ से लिया और उस शॉपर में डाल दिया। कचरे के ढेर पे फेंक आओ जाओ। उसे ऐसी सर्द ऐसी सफाकी से कहा कि हबीबा का खून खुश्क होने लगा। वो फ़ौरन सर हिलाती शॉपर उठाए बाहर निकल आई। यहाँ से चंद कदम दूर डॉक्टर ज़ेबनिश ने कमरे में बैठी हसीना को कुछ सजाई नहीं दे रहा था। वो बस चुप गुमसुम बैठी थी। यूसुफ सुल्तान, मेराज, शम्स और वहाज को कर्फ्यू का सामना करना पड़ा था। इस वक्त वो उनको कुछ बता भी नहीं सकती थी। मुझे आपके लिए पर्सनली दुख हो रहा है। एक का बच्चा मर गया और एक बेचारी बच्चे को लाकर खुद मर गई। डॉक्टर उनके हाथ पर हाथ रख के फिक्रमंदी से कह रही थी, एक तो आप दोनों खानदानों के ताल्लुकात भी अच्छे नहीं हैं, वरना फरिया का बच्चा नगीन साहिबा अडॉप्ट कर ही लेती। हसीना ने झटके से गर्दन उठाई थी। उसी वक्त फरवा भी अंदर दाखिल हुई। माफ़ी चाहती हूँ अगर आपको बुरा लगा हो, लेकिन सोचें वो बच्ची अब यतीम है और इस प्रेगनेंसी के बाद नगीन का दोबारा माँ बनना बहुत मुश्किल है। ऐसे में उनके ससुराल पे असर पड़ सकता है।
कोई असर नहीं पड़ेगा, फरवा कहती हुई आगे आई। हसीना ने उनको उम्मीद से देखा। वो तलाक झेल चुकी थी, औरत की मजबूरी जानती थी।
वहाज खड़े खड़े नगीन को तलाक दे देगा और किस्सा ख़त्म।
वो तो ऐसे कह रही थी जैसे किसी फिल्म की कहानी हो। हसीना को ऐसे लगा जैसे किसी ने उनका दिल दबा दिया हो। ऐसे तो ना कहो फरवा,
इसमें भला नगीन का क्या कसूर? उसका तब क्या कसूर होता था जब वो उसे पागलों की तरह मारता था? उसका तब क्या कसूर था जब उसके जिस्म पे नीले निशान बन जाते थे? वहाज एक कमीना इंसान है। उसने नगीन को सिर्फ इसलिए कबूल कर लिया था कि वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली है, और अब जब ये किस्सा रहा ही नहीं तो उसे तलाक देने में एक मिनट भी नहीं लगाएगा। अगर नगीन मुझसे इतनी नफरत न करती होती तो मैं अपनी मेहरमा उसकी झोली में डाल देती। कम अज़ कम उसकी शादी तो बच जाती ना। आप तलाक का दुख तो जानती हैं भाभी, नगीन एक बार फिर बेआसरा हो जाएगी। काश मैं उसके लिए कुछ कर पाती, काश।
उसने अपने लहजे में दुनिया जहाँ का दुख समो लिया। वो एक अच्छी अदाकारा थी। तुम अब भी उसके लिए बहुत कुछ कर सकती हो फरवा। यकदम हसीना मेराज का लहजा फैसला कुन हो गया। फरवा ने नासमझी से उसको देखा। नगीन का घर बचा लो फरवा प्लीज़।
तलाक बहुत बड़ी अजियत है, बहुत बड़ा धब्बा है। नगीन मेरे लिए मेरे बच्चों की तरह है, मैं उसे अच्छी ज़िंदगी देना चाहती हूँ।
लेकिन मैं क्या कर सकती हूँ भाभी? हसीना अपनी जगह से उठी, फरवा के दोनों हाथ थाम लिए।
तुम वो बच्ची नगीन को दे दो।
फरवा ने हाथ छुड़ाने चाहे।
वो मेरे ख़ानदान की बच्ची को कभी कबूल नहीं करेगी भाभी।
उसका एक हल है। पीछे से डॉक्टर बीनिश ने पुकारा।
अगर आप मेरे साथ मौजूद स्टाफ का मुंह बंद करवा दें तो मैं नगीन और उनके शोहर से यही कहूँगी कि उनके यहाँ बेटी हुई है, और आप सबको फरिया की मौत की वजह से भी बताने की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे लोगों के लिए अस्पताल की रिपोर्ट्स बदलवाना भी कोई मुश्किल बात तो नहीं।
हसीना ने एक मान एक इल्तिजा से फरवा को देखा। फरवा ने गीली आंखों से इस बात में सर हिला दिया था। शैतान ने उनसे गुनाह करवा लिया था और इस तरह के वो शैतान को भी इल्ज़ाम न दे सके। काश इबलीस को सज़ा के तौर पर ठोकर न मिलती। काश उसे अर्श पे ज़िंदा जला दिया जा गया होता। यहाँ से ज़रा फासला तय करके अस्पताल की पिछली तरफ रखे कचरे के बड़े बड़े ड्रम्स की तरफ जाओ तो हबीबा उस रोते बिलखते बच्चे को शॉपर से निकाल रही थी। वो बच्चा ऐसे गला फाड़ फाड़ कर रो रहा था कि एक पल को हबीबा ठहर सी गई। उसने आज तक किसी नौज़ाइदा बच्चे को इस तरह रोते नहीं देखा था। वो उसके मुंह पे हाथ रखकर उसे चुप करवाना चाहती थी या उसका गला घोंट कर उसको यहीं कचरे में फेंक कर चले जाना चाहती थी, जब एक आवाज़ से पूरी तरह डर कर उछली,
ए, क्या कर रही हो?
ये पुकार जानी पहचानी थी। ये कोई बावकार दबंग सी औरत थी। स्याह आंखों में चुभन लिए वो उसके करीब चली आई। बच्चे ने शायद अपना मसीहा पहचान लिया था और तेज़ आवाज़ में रोने लगा।
कुछ नहीं बीबी, कूड़ा फेंकने आई हूँ।
वो जल्द अज जल्द अपनी जान छुड़ाना चाहती थी।
कूड़ा इतनी आवाज़ें कब से करने लगा?
उनके लहजे में काट थी। वो अब हबीबा के बिल्कुल सामने खड़ी थी। दफातन हबीबा ने पेंतरा बदला।
बीबी, इसके करीब ना जाना, ये बच्चा शैतान का बच्चा है। इसकी माँ खुद इसको फेंकना चाहती है।
उससे लहजे में पुरसरारियत पैदा करनी चाहिए।
खुदा की कसम बीबी, इसका सर उल्टा है, पैर टेढ़े और हाथ वो तो सिरे से ही नहीं। निरा शैतान है बीबी, निरा शैतान। आसेब है ये, रोता है तो ऐसे लगता है जैसे इबलीस हंस रहा हो। मैं तो सवाब का काम कर रही हूँ, इस जैसे शैतान को जिंदा दरगोर कर दूंगी। आप जाओ बीबी खुदा के लिए।
वो आंखें बड़ी किए, आवाज़ हल्की करके बड़ी ही पुरसरार सी बात कर बता रही थी। नफीसा ने आबरू उचका कर उसको देखा।
अच्छा, सर उल्टा, पैर टेढ़े और हाथ सिरे से है ही नहीं।
उससे फ़ौरन ज़ोर ज़ोर से इस बात में सर हिलाया।
शैतान का बच्चा, साउंड्स इंटरेस्टिंग। ये शैतान है तो फिर मैं वकील हूँ। इस जैसे हज़ार शैतान उगर और निकल चुकी हूँ। ज़रा मैं भी तो देखूँ इस शैतान को।
उसने झुककर शॉपर से उस बच्चे को बाहर निकाला। यकदम वो रोता बिलखता बच्चा चुप हो गया, खामोश। नफीसा ठहर गई, बिल्कुल साकित। उस बच्चे ने अपनी पूरी आंखें खोलकर नफीसा को देखा और उसे अब लगा था कि वो उन आंखों को देखे बगैर मर जाएगी। नफीसा ने उसके हाथ देखे, उसके पैर देखे, वो सलामत था, सेहतमंद, तंदुरुस्त था। हबीबा अब तक उसके चुप हो जाने के शौक में थी। वो नहीं जानती थी कि ये बच्चा नहीं रो रहा था। उसने पैदा होने के अगले ही घंटे अपनी बका की जंग लड़ी थी।
ये तुम्हें शैतान का बच्चा लगता है?
नफीसा गुर्राई थी।
अभी के अभी चलो मेरे साथ और इस बच्चे को इसकी माँ के हवाले करो। खुदा जाने किस तकलीफ में होगी वो औरत। तुम लोगों पे खुदा की लानत हो, किसी का बच्चा किसी से अलग करते हो, तुम्हें शर्म नहीं आती?
वो बुलंद आवाज़ में सख्ती से कह रही थी।
खुदा की कसम ले लो बीवी, मैं इस मामले में शामिल नहीं हूँ। इसके ख़ानदान वालों ने खुद इसको यहीं फेंकने को बोला है।
वो अब रोने लगी थी।
आप खुद सोचो, यह अस्पताल कितना बड़ा है, यहाँ के डॉक्टर, यहाँ का इंतज़ामिया, क्या मुझ जैसी मामूली नर्स इन सब में सबको डॉज दे सकती है? खुदा का वास्ता है, आप इसको ले जाओ, इसे ले जाओ, वरना वो औरत इसको मार देगी।
नफीसा को उसकी बात में वज़न मालूम हुआ। वो कुछ कहना चाहती थी, फिर यकदम रुकी। बच्चा नीला पड़ रहा था, शायद इस गंदी शॉपर की वजह से, शायद इतना रोने की वजह से।
इसे अस्पताल लेकर जाना होगा, लेकिन कम अज़ कम इस अस्पताल नहीं। जल्दी जल्दी मुझे अपना नंबर लिखवाओ और अपना एड्रेस। मैं अभी इस बच्चे को अस्पताल ले जाऊंगी, लेकिन मैं तुमसे मिलने आऊँगी कुछ दिन बाद।
वो अब बच्चे को फ़िक्रमंदी से देख रही थी। दिल जैसे डूबता जा रहा था। ये उस बच्चे का वजूद नहीं था जो नीला पड़ रहा था, ये नफीसा का वजूद भी था जो सब्ज़ पड़ रहा था। उस औरत ने जल्दी जल्दी अपना नंबर लिखवाया। नफीसा मशकूक हुई।
ए, ये तो तुम्हारे मामू का नंबर है ना? नहीं जी, खुदा की कसम, ये मेरे पिछले पड़ोसियों का नंबर है।
वो बेध्यानी में क्या बोल गई उसे अब अंदाज़ा हुआ। नफीसा उसके बिल्कुल करीब आकर रुकी, अपनी शेरनी जैसी आंखों से उसकी आंखों में देखा। मैं नफीसा हयात हूँ। मैं दुनिया को डॉज देती हूँ, दुनिया मुझे डॉज नहीं दे सकती। वकीलों से बड़ा फ्रॉडिया किसी माँ ने आज तक जना नहीं, तुम मेरे साथ फ्रॉड करोगी? ना उनका लहजा बुलंद था ना सख्त, फिर भी हबीबा को अपने रोंगटे खड़े होते हुए महसूस हुए। बच्चे के दिल की धड़कन अब रुक रुक के चल रही थी, लेकिन वो चल रही थी। वो कचरे की नज़र नहीं हुआ था, उससे खुद को बचा लिया था। वो अपने बका की जंग लड़ा था और दूर हॉस्पिटल के कमरे में मौजूद फरवा को लगा था कि उसने दरख्त उखाड़ फेंका है। इस बात से बेखबर कि वो दरख्त अपनी जड़ें मजबूत करने वाली ज़मीन पर जा लगा है। वो इस बात से अनजान थी किसी का वक्त वो वाहिद चीज़ है जो आप नहीं छीन सकते। नफीसा ने वहीं खड़े खड़े उस बच्चे को उमर हयात का नाम दे दिया था। कई सालों बाद इस छोटे टर्बिन फ्लैट में वापस आओ तो उमर हयात और मेराज सुल्तान संजीदगी से उसकी बात सुन रहे थे। उमर के चेहरे पे कोई तासुर नहीं था, जबकि मेराज को लगा था जैसे उनका दिल रुक गया था। वो फरवा नाम से वाकिफ़ था, वो नगीन के नाम से वाकिफ़ था, लेकिन वो अपनी बीवी की इस कदर बेवकूफ़ाना हरकत से वाकिफ़ नहीं थे। हबीबा गीली आंखों और रोंदे हुए लहजे में कहे जा रही थी, उस दिन मुझे नौकरी से निकाल दिया गया और मेरा लाइसेंस कैंसिल हो गया। ये सब उस नफीसा ने किया था। उससे मुझसे कहा कि जो इंसान अपने काम के साथ वफादार ना हो उसे उसके काम करने का कोई हक नहीं है। उस दिन के बाद नफीसा दोबारा मुझसे मिलने आई थी। मुझसे फरवा का पता पूछा, मैं जितना जानती थी बता दिया। उससे चेहरा मोड़कर मेराज को देखा। उनका चेहरा लट्ठे की मानिंद सफ़ेद था। वो बेजान कदमों से उठकर उसके करीब आए, अपना मोबाइल निकालकर फरवा की एक तस्वीर उसके आगे की।
क्या ये वो औरत है जिसने तुमसे बच्चे को फेंकने को कहा?
उनकी आवाज़ कांप रही थी, आंखें गीली होती जा रही थीं। हबीबा ने नफरत से मुंह फेर लिया और गर्दन को इस बात में हिलाया। मेराज के दिल में फंदा सा लगा था। अब के उनके हाथ भी कांप रहे थे। उन्होंने दूसरी तस्वीर उसके आगे की। ये नगीन थी।
क्या वो बच्चा इस औरत का था? क्या तुम इसे पहचान सकती हो?
काश वो ना कहते। ये वही है, ये बिल्कुल वही है। उसे रोते हुए इकरार किया था। मैं सब कुछ भूल सकती हूँ लेकिन इन औरतों को नहीं। ये वही है। मेराज को यकदम घुटन का एहसास हुआ। उनका मोबाइल हाथ से नीचे गिरा। वो मुतग़य्यिर होती रंगत के साथ बाहर निकले थे। उनका सांस बंद हो रहा था। उमर की आंखें अपनी जानिब इससे खींचती थीं क्योंकि वो उनकी अपनी आंखें थीं। उस पर इसलिए प्यार आता था क्योंकि वो उनका खून था। उमर मोबाइल उठाए उनके पीछे भागा था। वो बगैर किसी को देखे अंधाधुंध सीढ़ियाँ उतर रहे थे। सीढ़ियों की फिसलन, मैल ज़दा ग्रिल, घुटता हुआ सांस, कुछ भी इतना तकलीफदेह नहीं था जितना ये कि उनका भांजा इतना अरसा एक अलग पहचान के साथ किसी मामूली मोहल्ले में रहता रहा है।
बाहर सड़क पे आकर वो नीचे बैठते चले गए। आंखों से बेनाम आंसू निकल रहे थे। वो उमर को नहीं देख रहे थे, वो देख ही नहीं सकते थे।
आप ठीक हैं जज साहब? आप ठीक हैं? आपको क्या हो रहा है मुझे बताएं।
वो उनके पास झुका फिक्रमंद सा कह रहा था।
ये औरत कौन है? क्या आप उसको जानते हैं? कुछ बताएं, आप इस तरह रिएक्ट क्यों कर रहे हैं? ये औरत कौन है?
उनके पास बैठा पूछ रहा था।
ये तुम्हारी माँ है उमर। तुम उमर हयात नहीं हो, तुम उमर वहाज हो। ये तुम्हारी माँ है और मेरी बहन। तुम मेरे भांजे हो, तुम मेरा खून हो।
वो आंखें झुकाए हल्की आवाज़ में कह रहे थे। आंखों से आंसू बराबर बह रहे थे। उमर चुप गुमसुम सा उनको देखे गया। अगर वो इस औरत का बेटा था तो एक मलका गिद्ध उसकी दुश्मन थी और जिसने उसके पैदा होने के पहले घंटे में उसे कचरे में फेंकवा दिया था, और अब उसके साथ क्या करेगी? वो तो अपने माँ बाप से मिलकर उनको इल्ज़ाम देना चाहता था, लेकिन इस कहानी में तो उमर से बड़े विक्टिम्स थे। मेराज रो रहे थे, उमर खामोश था। ज़्यादा बड़ा दुख किसका था? कब्रिस्तान में गीली मट्टी की खुशबू मज़ीद गहरी हो गई थी। उमर ने आंखें खोली तो मंजर बदल गए।
मैं फिर आऊँगा, तब तक के लिए बाय।
उसने जैसे अगली बार आने की यकीन दहानी करवाई। दूर कहीं से फजर की अज़ानें बुलंद हो रही थीं। वो सुर्ख आंखों के साथ इस मलकचे से अंधेरे में यहाँ से दूर जाता गया।